Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों आरआरबी एग्जामिनेशन प्रोफेसर में आपका स्वागत है। और दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं हैं हिस्ट्री के जो भी एग्जामिनेशन आरआरबी के हुए हैं उनमें जो क्वेश्चंस आए हैं उनके बारे में। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता की नीति का पालन किया और डैश को अपने दरबार में उच्च पद प्रदान किए। ए क्या होगा राइट आंसर? ए राजपूतों। अकबर ने धार्मिक सहिष्णुता की नीति का पालन किया और राजपूतों को अपने दरबार में उच्च पद प्रदान किया। आमेर के शासक भगवान दास और मानसिंह शाही सेवा में शामिल थे। अकबर ने राजा मानसिंह को सात हजारी मनसबदार का पद प्रदान किया। राजा टोडरमल और राजा बीरबल को शाही भी सेवा में शामिल थे। सेकंड क्वेश्चन, मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद डैश किले की सबसे सुंदर संरचना है। सी लाल। मोती मस्जिद या पर्ल मस्जिद दिल्ली के लाल किले में स्थित है। इसका निर्माण मुगल शासक औरंगजेब ने करवाया था, जो पूर्णतः संगमरमर से निर्मित है। तीसरा क्वेश्चन, डैश का निर्माण ईस्वी 1632 में शुरू किया गया था और ईस्वी 1648 के अंत में पूरा हुआ था। ए ताजमहल। शाहजहाँ ने ताजमहल का निर्माण 1632 ईस्वी में शुरू किया था और इसका निर्माण कार्य 1648 ईस्वी के अंत में पूरा हुआ। यह आगरा में यमुना नदी के किनारे स्थित है। इसका निर्माण सारसा शाहजहाँ ने अपनी प्रिय पत्नी अर्जुमंद बानो बेगम, जिसे उसने मुमताज महल की उपाधि से विभूषित किया था, की स्मृति में करवाया था। ताजमहल की वास्तुकला में भारतीय, ईरानी एवं मध्य एशिया वास्तुकला का संतुलित समन्वय दिखाई पड़ता है। चौथा क्वेश्चन, 27 अक्टूबर 1605 को फतेहपुर सीकरी में की मृत्यु हुई थी, जिन्होंने आगरा के सिकंदरा में दफनाया गया था। तो नंबर सी सम्राट अकबर। 27 अक्टूबर 1605 को फतेहपुर सीकरी में सम्राट अकबर की मृत्यु हुई थी और उसे आगरा के सिकंदरा में दफनाया गया था। सिकंदरा एक गांव था जिसे सुल्तान सिकंदर लोदी के नाम से नाम पर बसाया था। अकबर ने अकबर ने इसका नाम बख्शिदाबाद रखा था। मकबरे के निर्माण की योजना अकबर ने स्वयं कराई बनाई थी, किंतु इसका निर्माण जहांगीर ने 1613 ईस्वी में कराया था। यह मकबरा पांच मंजिला है और इसकी प्रमुख विशेषता इसका गुंबद विहीन होना है।
डैश ने कई विश्राम गृहों, मस्जिदों और सड़कों के नेटवर्क का निर्माण कराया किया था, इस जिसमें दी ग्रैंड ट्रंक रोड का सबसे प्रसिद्ध माना जाता है। सी सम्राट शेरशाह सूरी। शेरशाह ने अपने शासनकाल में कई विश्राम गृहों, मस्जिदों और सड़कों का निर्माण करवाया था, जिसमें ग्रैंड ट्रंक रोड सबसे प्रसिद्ध थी। उसके लिए द्वारा उसके द्वारा निर्मित सड़कों में से चार विशेष उल्लेखनीय हैं। सबसे लंबी सड़क लाहौर सोनार गांव तक निर्मित की गई थी, जिससे सड़क आजम ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है। इन सड़कों के किनारे उसने छायादार वृक्ष लगवाए। उसने सड़कों के किनारे प्रत्येक चार मील की दूरी पर यात्रियों के ठहरने के लिए सराय का निर्माण करवाया। बाबर मूलतः फरगना से भारत आया था। बाबर बारह वर्ष में फरगना का शासक बना, जबकि अकबर तेरह वर्ष की उम्र में दिल्ली का शासक बना। बाबर को पहले आगरा के आरम बाग में दफनाया गया, बाद में उसे काबुल दफनाया गया। हुमायूं को अपनी शांतिप्रिय व्यक्तित्व और धीरज के लिए अबुल फजल ने इंसान ए कामिल कहा है। हुमायूं के पुत्र अकबर ने उससे बगावत नहीं की, जबकि अकबर, जहांगीर, शाहजहां व औरंगजेब के पुत्रों ने उन उनसे बगावत की। दिल्ली के पुराने किले का निर्माण हुमायूं ने करवाया था। नोट: दिल्ली स्थित पुराना किला के भवनों, किला ए कोहना, मस्जिद, शेर मंडल आदि का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। फतेहपुर सीकरी का इबादत खाना मुगल शासक अकबर द्वारा मुख्यतः धार्मिक वार्तालाप के लिए प्रयोग किया जाता था। मुगल शासक अकबर अशिक्षित था। 1615 ईस्वी में थॉमस रो मुगल बादशाह जहांगीर के शासनकाल में भारत दौरे पर आया था। जहांगीर के बचपन का नाम सलीम था। मुगल सम्राट शाहजहां खुर्रम जहांगीर का उत्तराधिकारी था। कवि बिहारी राज राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे। अकबर के दरबार के अत्यंत प्रसिद्ध कवि अब्दुल रहीम खान ए खाना थे। मयूर सिंहासन पर बैठने वाले अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला था। जहांगीर अपनी न्याय प्रियता के लिए प्रसिद्ध था। शेरशाह द्वारा बनाया गया जीटी रोड दिल्ली व अमृतसर के बीच है। इसे राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक की संज्ञा दी गई है। मुगल काल में जब्त या जब्ती राजस्व संग्रहण की एक पद्धति थी। मुगल सम्राट का वास्तविक नाम बाबर जहांगीर उद दीन मोहम्मद शेरशाह फरीद खान जहांगीर सलीम शाहजहां खुर्रम विश्व प्रसिद्ध ताजमहल इंडो फारसी वास्तुकला का उदाहरण है। मयूर सिंहासन शाहजहां के काल में बनवाया गया। औरंगज़ेब के पिता का नाम शाहजहां था। औरंगज़ेब ने सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में जजिया पुनः लगा दिया। औरंगज़ेब के पुत्र मुगल शाहजादा अकबर ने अपने पिता के खिलाफ बगावत की। अकबरनामा के रचयिता अबुल फजल थे। अकबर ने पुराना किला का निर्माण नहीं करवाया। अकबर ने मुगल साम्राज्य की नींव मज़बूत करने के लिए राजपूतों से मित्रता और सहयोग मांगा। जहांगीर की मृत्यु होने पर शाहजहां को गद्दी प्राप्त करने में सबसे अधिक बाधक <clears throat> शहरयार था। शिवाजी को औरंगज़ेब का बंदी राजा जयसिंह नामक राजपूत से बनाया गया। मुगल सम्राट बहादुर शाह ज़फ़र की मृत्यु रंगून में हुई थी। फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय अकबर को जाता है। मुगल शासन ने मनसबदारी प्रणाली का प्रवर्तन अकबर द्वारा किया गया। जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकला अपने चरम पर थी। मुगल शासक जहांगीर चित्रकला का प्रेमी था। लाल किले में मुगल अस्तित्व बहादुर शाह ज़फ़र के साथ समाप्त हो गया। भारत के पश्चिम किनारे पर पाँव रखने वाला प्रथम यूरोपीय नाविक पुर्तगाल का था। मुगल शासकों का सही कालानुक्रम बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर एवं शाहजहां है। कालक्रम की दृष्टि से सही अनुक्रम हुमायूं 1530 से 40 तथा 1555 से छप्पन, जहांगीर 1605 से 27 ईस्वी, शाहजहां 1627 से अट्ठावन ईस्वी एवं बहादुर शाह 1702 से 1712 ईस्वी है। मुगल बादशाह हुमायूं ने पंद्रह वर्ष निर्वासित होकर गुजारे थे। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है। इबादत खाना बंदगी का खंड है जो अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में बनवाया गया था। घटना और संबंधित व्यक्ति। मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर, आज़ाद हिंद फौज का गठन सुभाष चंद्र बोस, मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सर सैयद अहमद खान, दीन इलाही प्रारंभ अकबर, रुपया का सिक्का भारत में पहली बार शेरशाह सूरी शासनकाल में डाला गया। मुगल शासक अकबर के दरबारी कवि का नाम फैजी था। बॉर्नियर ने औरंगज़ेब के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। खानवा की लड़ाई पंद्रह सौ सत्ताईस में बाबर और राणा संग के बीच हुई, जिसमें राणा संग की पराजय हुई। आगरा के समीप फतेहपुर सीकरी और बुलंद दरवाज़ा अकबर द्वारा स्थापित किए गए। बाबर तैमूर लंग और चंगेज खां का दोनों का वंशज था। शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम में स्थित है। पर्शिया के शाह शाह और मुगलों के बीच झगड़े की वजह कंधार के नियंत्रण को लेकर थी। दिल्ली सल्तनत बाबर के आक्रमण के कारण वस्तुतः खत्म हो गई थी। मुगलों का न्यायालयीन भाषा पारसियन यानी फारसी था। शाह आलम द्वितीय ने बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को अंग्रेज़ों को बंगाल, बिहार, उड़ीसा के दीवानी देने का फरमान किया। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना अकबर के शासनकाल में हुई थी। सिसोदिया वंश ने अकबर के समक्ष निर्णय नहीं किया था। मुगल साम्राज्य के पतन के दौरान जाट को राजनीतिक दल के रूप में चूड़ामन ने संगठित किया था।
हुमायूं का जन्म 1508 ईस्वी में काबुल में हुआ था। शाहजहां के चार पुत्रों में से दारा को अर्थवेद के अनुवाद का श्रेय जाता है। मेहरुन्निसा शादी के बाद जहांगीर की बीबी नूरजहां के रूप में जानी जा गई। नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के हमले औरंगज़ेब के के पुत्रों में उत्तराधिकारी की लड़ाई, जाट, राजपूत, सिख आदि जैसे विभिन्न वर्गों में विद्रोह, इन सभी कारणों से मुगल साम्राज्य का पतन हुआ। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर के शासनकाल में भारत में पहला कारखाना सूरत में स्थापित किया। मोती मस्जिद दिल्ली एवं आगरा दोनों जगह स्थित हैं। औरंगज़ेब ने आलीमर की उपाधि धारण की थी। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में इब्राहिम लोदी की पराजय ने भारत में पहली बार बाबर को मजबूती से स्थापित होने का अवसर दिया। औरंगज़ेब द्वारा मृत्यु पर मृत्यु और धर्म परिवर्तन में से किसी एक को चुने जाने का प्रस्ताव देने पर सिख गुरु गुरु तेग बहादुर ने मृत्यु को चुना, जिसके तहत उन्हें मृत्युदंड दिया गया। औरंगज़ेब को ज़िंदा पीर कहा जाता है। बाबर ने अपनी डायरी में भारतीय पौधे, फूल, ऋतु, फल इत्यादि का विस्तार से वर्णन किया। शेरशाह के शासनकाल में बनाए गए सरायों का अस्त्र शस्त्र भंडार गृह के रूप में उपयोग का उद्देश्य नहीं था। अकबर ने अपने साम्राज्य को मज़बूत करने के लिए राजपूत राजकुमारियों से विवाह की नीति का अनुसरण किया। नादिर शाह ने मोहम्मद शाह रंगीला के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया। औरंगज़ेब का मकबरा दौलताबाद में स्थित है। अकबर ने आगरा के किले को बनवाया था। अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह ज़फ़र था। औरंगज़ेब ने संगीत को प्रोत्साहन दिया और उस पर प्रतिबंध लगाया। सीढ़ियों से अचानक गिरने से हुमायूं की मौत हो गई थी। बीरबल, फैजी, आदिल शाह, टोडरमल से आदिल शाह अकबर के नवरत्न नवरत्नों का हिस्सा नहीं था। अठारह सत्तावन में विद्रोह के दमन के बाद बहादुर शाह द्वितीय को रंगन निर्वासित किया गया। वह पहला मुगल शासक अकबर था जिसने धर्म की राजनीति से अलग किया। मंगोलों के वंशज मुगल मगध मुगल मध्य एशिया के मूल निवासी थे। औरंगज़ेब की मृत्यु अहमदनगर में हुई। शेरशाह ने महानता उसके प्रशासनिक सुधार में है। मुगल काल के दौरान वित्त मंत्री दीवान ए आला थे। दिल्ली में लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगज़ेब ने कर किया। अम्भोस को का मुगला के विरुद्ध, मुगलों के विरुद्ध लड़ा गया। प्रथम युद्ध भराली था। भारत में पुर्तगालियों के किस स्थान पर अपने पहले किले का निर्माण किया था? कोचीन। पुर्तगाली व्यापारी गोवा की भूमि पर पहली बार किस सदी में आए थे? सोलहवीं सदी में। 1505 में भारत के पहले पुर्तगाली वायसराय द्वारा किसे किले का निर्माण कराया गया था? Saint Angelo fort. Bharat में ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता जमाने से पहले भारत किससे बड़े मुलायम कपड़ों का निर्यात करता था? सूती एवं रेशम।
भारत ईस्ट इंडिया कंपनी ने खुद को भारत में डैश द्वारा के दौरान स्थापित किया सोलह सौ सोलह सौ बारह ईस्वी। भारत ने अपने नियंत्रण को बढ़ाने हेतु ब्रिटिश और भारतीयों के बीच कई युद्ध लड़े गए, परंतु एंग्लो मराठा और एंग्लो सिख, एंग्लो मैसूर तथा एंग्लो बंगाला में से एक युद्ध इसमें शामिल नहीं था, एंग्लो बंगाला। सूची में दी गई खोजकर्ताओं और उनको मिलाना है। सही उत्तर बी। बी का मतलब हो गया क्रिस्टलोग्राफर कोलंबस सेकंड, यानी स्पेन से चलकर अटलांटिक पार करते हुए पश्चिम की तरफ समुद्री यात्रा। फिर बार्थोलोम्यू डियाज फर्स्ट, जो कि दक्षिण अफ्रीका से सबसे दक्षिणी भाग के समीप समुद्री यात्रा। मैगलन समुद्री यात्रा द्वारा विश्व भ्रमण और वास्को डी गामा दक्षिण अफ्रीका के सबसे दक्षिणी भाग में घूमकर मालाबार तट। व्याख्या की बात करें तो मैगलन ने समुद्री यात्रा द्वारा विश्व भ्रमण किया था। वास्को डी गामा 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को मालाबार तट पर पहुंचा था, जहां स्थानीय शासक जैमरिन ने उसका स्वागत किया था। क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी और बार्थोलोम्यू डियाज चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में उत्मासा अंतरीप पहुंचा था। भारत के साथ जिन्होंने सर्वप्रथम व्यापार संबंध बनाए थे वे थे सी पुर्तगाली। यूरोपियों में सर्वप्रथम पुर्तगाली व्यापार की दृष्टि से भारत आए थे। गोवा के पुर्तगालियों ने अपनी बस्ती बनाई और व्यापार करना प्रारंभ कर दिया। बाद में डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी आए थे। सबसे बाद में कौन यात्री आए? बी पुर्तगाली। सर्वप्रथम पुर्तगाली चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत आए और भारत से सब सबसे बाद में गए। पुर्तगालियों ने वर्ष सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में गोवा क्षेत्र में अपना अधिकार हटाया और यूरोप चले गए। भारत में तथा शक्ति यूरोपीय फैक्ट्रियां थीं। सी भंडार गृह। भारत में यूरोपीय फैक्ट्रियां भंडार गृह में कार्य करती थीं। पांचवा, भारत के में पुर्तगाली साम्राज्य पर सर्वप्रथम प्रकाश किसने डाला? सी डोमिंगो पेस। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का सर्वप्रथम प्रकाश डोमिंगो पेस ने डाला। यह पुर्तगाली यात्री था। इसने 1520 ईस्वी में विजयनगर की यात्रा की थी। वास्को डी गामा ने भारत का समुद्री मार्ग आशा अंतरीप होकर ढूंढा और सबसे पहले पहुंचा। डी कालीकट।
व्याख्या, मई चौदह सौ अट्ठानवे को वास्को डी गामा पुर्तगाली आसा अंतरीप होते हुए अब्दुल मनीक नामक गुजराती पथ प्रदर्शक की सहायता से कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत के एक नए समुद्री मार्ग की खोज की। कालीकट के शासक, जिसकी पैतृक उपाधि जैमोरिन थी, ने नवगुतंगों का मित्रवत स्वागत किया। यद्यपि कालीकट ने में बसे अरब व्यापारियों ने उसके प्रति वैनम्य का रवैया अपनाया। भारत तक समुद्री मार्ग की खोज की गई थी। सी पुर्तगीज द्वारा। भारत एक समुद्री मार्ग की खोज वास्को डी गामा द्वारा की गई थी, जो कि एक पुर्तगाली था। गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किया गया था। ई पुर्तगालियों द्वारा। गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः पुर्तगालियों द्वारा किया गया था और 1510 में ईस्वी में पुर्तगीज गवर्नर अल्बुकर्क, जिसे भारत में पुर्तगीज शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, है ने बीजापुर के आदिल शाह सुल्तान से गोवा जीत लिया और 1535 ईस्वी में पुर्तगालियों ने दीव पर तथा पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में दमन पर अधिकार कर लिया। डच शब्द संबंधित है किससे? नीदरलैंड से। डच नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी थे। पुर्तगालियों के बाद डच ही भारत आए थे। 1605 ईस्वी में डचों ने मसूलीपट्टनम में अपनी प्रथम फैक्ट्री की स्थापना की। पांडिचेरी में किसका उपनिवेश थे? डी फ्रांसीसी। सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में फ्रैंको मार्टिन ने पांडिचेरी की नींव रखी और सोलह सौ तिरानवे ईस्वी में फ्रांसीसियों के कब्जे से डचों ने पांडिचेरी छीन लिया, जो कि सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में संपन्न रिजाविक समझौते के बाद पुनः ही वापस फ्रांसीसियों को मिल गया, मिल पाया। निम्नलिखित सूचना में उस स्थान का पहचान कीजिए। यह पुर्तगालियों के अधिकार में था या वेरावल बंदरगाह में स्थित है। सी दीव देव वेरावल बंदरगाह के समीप स्थित है। दीव पुर्तगालियों के अधिकार में भी था। भारत में अपनी कंपनी स्थापित करने के लिए ब्रिटिश को किसकी अनुमति मिली? बी जहांगीर की। जहांगीर ने अंग्रेजों को 1613 ईस्वी में सूरत में स्थायी कारखाना स्थापित करने की अनुमति दे दी। तेरहवां, अंग्रेजों के द्वारा भारत में अपना सबसे पहला कारखाना किस जगह स्थापित किया? डी सूरत। सूरत अंग्रेजों के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से अति सुलभ था। अरब सागर नज़दीक होने के कारण अंग्रेजी व्यापारी यहाँ से अपना माल आसानी से विदेशों में भेज सकते थे।
इसके अतिरिक्त कपास, रेशम, नील आदि कच्चा माल उन्हें पश्चिम भारत से आसानी से प्राप्त होता था। सोलह सौ तेरह ईस्वी में सूरत के मुगल गवर्नर से सहमति मिलने के बाद अंग्रेजी ने अंग्रेज़ों ने अपना पहला कारखाना यह वहाँ स्थापित किया। वह अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया। ए सर थॉमस रो। व्याख्या 1615 ईस्वी में सम्राट जेम्स जेम्स प्रथम ने सर थॉमस रो को अपना राजदूत बनाकर जहांगीर के पास भेजा। ईस्ट इंडिया कंपनी की परमिटों का प्रयोग करके करने की कानूनी वैधता एक राजकीय आदेश पर निर्भर करती थी। वह आदेश किसने पारित किया था? सी फर्रुखसियर। सोलह सौ सत्रह ईस्वी में फर्रुखसियर ने एक फरमान अंग्रेज़ों को जारी किया, जिसमें तीन हज़ार वार्षिक कर देकर बंगाल के में बिना अतिरिक्त चुंगी दिए व्यापार करने की छूट दी गई। सिक्सटीन सन सोलह सौ नब्बे में किस भारतीय नगर की खोज जॉब चार्नॉक ने की? डी कोलकाता। चौबीस अगस्त उन्नीस सौ सोलह सौ नब्बे को जॉब चार्नॉक ने कोलकाता नगर की स्थापना की और सर्वप्रथम कंपनी ने सुतानुटी, कलिकाता एवं गोविंदपुरी की जमींदारी प्राप्त की और इन्हीं तीनों को मिलाकर जॉब चार्नॉक ने कोलकाता नगर की कलकत्ता नाम से स्थापना की। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अंग्रेजी भारत में व्यापारी के रूप में आए और उन्होंने जो कंपनी बनाई उसका नाम था डी ईस्ट इंडिया कंपनी। अंग्रेजों ने जो कंपनी बनाई थी उसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी था। सन सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी डैश पर हस्ताक्षर करने के बाद फ्रांसीसी को चंदन चंदननगर और पांडिचेरी में अंग्रेजों की सुरक्षा के अधीन केवल व्यापार के उद्देश्य से भारत में रहने की अनुमति प्रदान कर दी गई थी। पेरिस संधि। तृतीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी के पश्चात अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में पेरिस की संधि हुई। इस संधि पर इस संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद फ्रांसीसियों को चंदन नगर और पांडिचेरी में अंग्रेजों की सुरक्षा के अधीन केवल व्यापार के उद्देश्य से भारत में रहने की अनुमति प्रदान की गई। वे वहाँ पर किलेबंदी नहीं कर सकते थे। इस प्रकार तृतीय कर्नाटक युद्ध को जीतकर अंग्रेजों ने अपने एकमात्र यूरोपीय प्रतिद्वंदी को मार्ग से हटाने की सफलता प्राप्त की।
सोलह सौ आठ ईस्वी में इंग्लैंड के राजा जेम्स वन के दूत के रूप में कैप्टन विलियम हॉकिंस भारत आया तथा सोलह सौ नौ ईस्वी में जहांगीर के दरबार में आया था। लुई चौदहवें के मंत्री कोलबर्ट द्वारा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रेंच कंपनी की स्थापना की गई। भारत में फ्रेंच लोगों ने पांडिचेरी से ही मुख्यतः अपना प्रसार प्रसार किया। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर सर जॉन चाइल्ड को औरंगज़ेब से ने निष्कासित कर दिया था। सत्रह सत्रह ईस्वी में मुगल सम्राट फर्रुखसियर ने एक फरमान जारी किया, जिसमें कंपनी को तीस हज़ार, तीन हज़ार रुपये देकर कलकत्ता व उसके आसपास के गाँवों से सीमा शुल्क मुक्त व्यापार की अनुमति प्राप्त हुई। डच गवर्नर जॉहन कैम्फस सोलह सौ चौरासी से सोलह सौ इक्यानवे ने अपनी राजधानी पुलकिट में नागपट्टनम में बदली। अमेरिका की खोज कोलंबस ने की थी और वास्को डी गामा सीधे समुद्री मार्ग द्वारा यूरोप से भारत का प्रथम बार खोजते हुए कालीकट के समुद्र तट पर चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में पहुँचा था। विदेश यात्री आगमन मेगस्थनीज तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य के काल में। फाहियान तीन सौ पचहत्तर से चार सौ पंद्रह ईस्वी में चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के कार्यकाल में। हैन सॉन्ग छः सौ तीस ईस्वी में हर्षवर्धन के कार्यकाल में। इत्सिंग छः सौ तिहत्तर से तीन सौ छः सौ पचासी ईस्वी में और थॉमस रो सोलह सौ पंद्रह से सोलह सौ अठारह ईस्वी के मुगल शासक जहांगीर के दरबार में आने वाले दूसरे शिष्टमंडल का प्रतिनिधित्व था। भारत में आने वाले यात्रियों में निकितिन, फिंच, टैरी व मार्को पोलो से मार्को पोलो इटली का था। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक्स है, आप वहाँ से बुक परचेज कर सकते हैं। टेलीग्राम का भी लिंक दोस्तों है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों thanks for watching and sharing.